में डिटेल में बात करेंगे लखनऊ और चेन्नई के बीच में होने वाले मैच नंबर चौंतीस के बारे में। उसके पहले कल की विनिंग मैं आपको दिखा देता हूँ। कल मुंबई इंडियंस और पंजाब के बीच में मुकाबला था, जिसमें आप देख सकते हो हमारी क्या टीम थी। हमने कैप्टन बनाया था सैम कुरान को, हार्दिक पंड्या को हमने वाइस कैप्टन बनाया था। हमारी टीम की खास बात थी हमारी टीम का कॉम्बिनेशन। हमने तिलक वर्मा को अपनी टीम में लिया था। बाकी जो आपको रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव वगैरह मोस्ट ऑफ the opponent के पास थे, रोहित शर्मा को कुछ लोगों ने नहीं लिया था अपनी टीम में। इसके अलावा हमारी टीम में हर्षल पटेल थे, जिनको बहुत कम लोगों ने अपनी टीम में लिया था। यहाँ पे देख सकते हो फर्स्ट इनिंग के बाद हमने यहाँ पे शेयर किया है, मेंबर्स जितने भी हैं सभी यहाँ पे पहली इनिंग में ही क्लीन स्वीप कर चुके थे। ये हमने कुछ हमारे अपोनेंट थे, एक फाइट क्लब है जिनसे हमारे पॉइंट का डिफरेंस फर्स्ट इनिंग के बाद हमने शेयर किया है, और फर्स्ट इनिंग के बाद प्रीतम यादव भी हमारे अपोनेंट थे, इनसे हमने पॉइंट का डिफरेंस शेयर किया है। इसके अलावा मेंबर्स का फीडबैक हमने पहली इनिंग के बाद लिया था कि फर्स्ट इनिंग के बाद क्या पोजीशन चल रही, तो आप देख सकते हो इनका काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस था पहली इनिंग के बाद। यहाँ पे इनका स्क्रीनशॉट है। मैच ख़त्म होने के बाद का ये फाइनल पॉइंट है, जहाँ आप देख सकते हो अर्शदीप सिंह को छोड़ करके सभी प्लेयर ने अच्छा पॉइंट यहाँ पे दिया था। ये हमारी टीम थी। अल्टीमेटली पॉइंट का डिफरेंस हमारे अपोनेंट के साथ प्रीतम यादव और फाइट क्लब के साथ इतना इतना रहा। कुछ मेंबर्स के विनिंग हमने रैंडमली यहाँ पे डाली हुई है, टाइम की कमी है इसलिए वीडियो भी लेट में आ रहा है, तो जितना हमको टाइम मिल रहा है उतना हम आपको सिखाने के लिए यहाँ पे कंटेंट शेयर करते रहते हैं। तेईस हज़ार पाँच सौ इन्होंने विन किया, दो के दो कॉन्टेस्ट इन्होंने विन किए। नौ हज़ार का इन्वेस्टमेंट था, तेईस हज़ार पाँच सौ की विनिंग थी, चौदह हज़ार पाँच सौ का इनको प्रॉफिट हुआ। कुछ इनके स्क्रीनशॉट आप यहाँ पे देख रहे हो। इन्होंने पंद्रह हज़ार का इन्वेस्टमेंट किया, इकतालीस हज़ार रुपये का इन्होंने विनिंग किया और प्रॉफिट आप कैलकुलेट कर सकते हो। प्रॉफिट लगभग पच्चीस हज़ार से ज़्यादा के इनके का प्रॉफिट हुआ, पच्चीस छब्बीस हज़ार। यहाँ पे इनका ये स्क्रीनशॉट आप यहाँ पे देख रहे हो। इसके बाद एक और मेंबर है, इन्होंने कम इन्वेस्टमेंट किया था, तीन हज़ार किया था, सात हज़ार रुपये की इनकी विनिंग हुई थी, लगभग तीन हज़ार चार हज़ार के आसपास इनका प्रॉफिट हुआ था। ये इनका स्क्रीनशॉट है। आज हमारा एक और जैकपॉट मैच होने वाला है जो कि आपको दिख रहा है लखनऊ और चेन्नई के बीच में। तो इसमें एक बार फिर से आपको बड़ी विनिंग होते हुए दिखाई देगी। हमारा व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है nine one four zero two double three four seven four. अभी मैं दोनों टीम के बारे में आपको डिटेल में बताता हूँ, सारे स्टैट्स मैं आपको बताऊंगा। अगर आप भी हमारी तरह बड़ी विनिंग करना चाहते हो तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिएगा, एक एक बातों को ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा और सीखिएगा, क्योंकि मैं हमेशा एक ही बात पर फोकस करता हूँ कि सीखते रहिए, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। अगर मैं लखनऊ की बात करूं, अभी तक इन्होंने छः मैच खेले हैं, तीन जीता है और तीन हारा है। यानी दोनों ही टीम की अगर मैं बात करूं, दोनों ही टीम ने छः छः मैचेस खेले हुए हैं। छः इन्होंने खेले हैं, छः इन्होंने खेले हैं। अंतर केवल इतना है, इन्होंने तीन मैच जीता है, इन्होंने चार मैच जीता है। और पॉइंट्स टेबल में चेन्नई की टीम नंबर तीन पे है, लखनऊ की टीम नंबर पाँच पे है। तो लखनऊ ख़राब नहीं कर रही है, लास्ट के दो मैच लगातार हार के आ रही है। और चेन्नई की टीम की बात करें, लगातार दो मैच जीत के आ रही है। उसके दो मैच के पहले लगातार तीन मैच लखनऊ ने भी जीता था, उसके बाद लगातार दो मैच हारा है। दोनों ही टीम वैसे अच्छा कर रही है बाकी टीम से अगर कंपेयर किया जाए। आरसीबी की टीम तो पॉइंट्स टेबल में बॉटम में है, सात में से एक ही मैच जीता है, छः हारा है। पंजाब की टीम ने सात में से पाँच हारा है, दो ही जीता है। तो यहाँ पे कंपैरेटिवली दोनों टीम काफ़ी अच्छा कर रही है। अब यहाँ पे दोनों टीम के हेड टू हेड मुकाबले की बात करें, दोनों टीम के बीच में टोटल तीन मुकाबले अभी तक हुए हैं, क्योंकि ये लखनऊ का तीसरा सीजन है। तीन में से एक मैच जीता है चेन्नई ने, एक मैच जीता है लखनऊ ने, और एक टाई हुआ है, उसमें जो भी डिसीजन आया हो उससे अपने को मतलब नहीं है, हम जीत हार देखते हैं। सुपर ओवर वाला हम लोग कंसिडर नहीं करते हैं। अगर मैं व्हाट्सअप नंबर की बात करूँ, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया, nine one four zero two double three four seven four. Telegram channel पे आप हमारे पहुंच सकते हो इसको स्कैन करके, या तो लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये हमारी यूजर आईडी है at the rate saga flashback dream eleven Ankur to unique. ये Telegram Channel का आपको दिख रहा है। बारह लाख रुपए का मेगा गिव अवे कॉन्टेस्ट हमने रखा हुआ है, जो कि चार लोगों को डिवाइड किया जाएगा, तीन तीन लाख रुपए, लेकिन डिपेंड करता है आप कितने कंसिस्टेंट हो। कुछ लोग कमेंट किसी वीडियो में कर रहे हैं, किसी वीडियो में नहीं कर रहे। आपने कंसिस्टेंसी के साथ हर एक वीडियो में अगर कमेंट नहीं किया है, हर एक वीडियो को हमारे लाइक नहीं किया है, हर एक वीडियो को शेयर नहीं किया है, तो आपके चांसेस जीरो परसेंट है। हम लोग उन्हीं को विनर अनाउंस करेंगे जिन्होंने कंसिस्टेंसी के साथ ये सारी चीज़ें की हैं। आपको वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, कमेंट करना है, और शेयर आप जितना ज़्यादा करोगे व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, जितने भी आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को यूज करते हो, आपके टॉप फोर में आने के चांसेज उतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे। आपको फॉलो करना है Telegram Channel, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब यहाँ पे आपके लिए दो डेली की वो कॉन्टेस्ट के क्वेश्चन भी हमने रखे हैं, जिसका सही जवाब दे करके दो लकी विनर पाँच सौ पाँच सौ रुपये विन कर सकते हो। उसका भी जल्दी हम अनाउंसमेंट कर देंगे, लेकिन उसमें भी विनर उन्हीं को दिया जाएगा जिन्होंने हर एक वीडियो में आंसर दिया है। ऐसा नहीं कि आपने एक दो मैच में आंसर दिया उसके बाद आपने आंसर नहीं दिया। तो कंसिस्टेंसी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, और केवल आपको आंसर देने के लिए वीडियो नहीं देखना है, आपको हमारे वीडियो को पूरा देखना है, तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये मैच होने वाला है लखनऊ के मैदान पे, श्री अटल बिहारी वाजपेयी एकाना स्टेडियम में, जहाँ पे बैटिंग करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है। कहा जाता है डिफ़िकल्ट है, ग्राउंड बड़ा है, लेकिन रन यहाँ पे कई बार अच्छे बन जाते हैं। और यहाँ पे लखनऊ की टीम ने बहुत सारे मैचेस जीते हैं। लखनऊ अपने वेन्यू पे काफ़ी मैचेस जीतती है, लगभग सारे मैचेस उन्होंने जीते हैं। यहाँ की अगर मैं बात करूँ तो बाउंड्री बड़ी है, जैसे कि स्ट्रेट बाउंड्री 81 मीटर्स की है।
शॉर्टेस्ट ब्राउन बाउंड्री यहाँ की 69 मीटर है, जो अपने आप में बड़ी है। बाकी आप मैदान में देखो कि कहीं 54 मीटर होता है, कहीं पे 53 मीटर होता है, कंपैरेटिवली बड़ा ग्राउंड है। स्क्वायर बाउंड्री यहाँ की 76 मीटर है, जो कि बड़ी है। तो यहाँ पे क्या होता है, रिस्ट स्पिनर जो होते हैं, लेग स्पिनर होते हैं, उनको भी विकेट्स मिल जाते हैं, क्योंकि बैट्समैन मारने के चक्कर में कैचेज वगैरह दे देता है। 160 का एवरेज स्कोर, 199 लखनऊ का ही हाईएस्ट है, लोएस्ट भी लखनऊ का है। दो बार 190 प्लस गया है, तीन बार 150 के नीचे, तीन बार 150 से एक सौ उनहत्तर और एक बार 170 से एक सौ नवासी के बीच में बना हुआ है। अब यहाँ पे इंटरनेशनल मैच देख लेते हैं, टोटल छः हुए हैं। बैटिंग फर्स्ट ने पाँच जीता है, क्योंकि बाद में बैटिंग करना थोड़ा यहाँ पे डिफिकल्ट हो जाता है, तो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम का ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड है। 160 का एवरेज स्कोर है, 199 हाईएस्ट है, दो बार 190 प्लस, दो बार 150 के नीचे, दो बार 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच में बना है। हर तरीके के रन बनते हैं। अब यहाँ पे लास्ट के पहले हम देख लेते हैं चार मुकाबले जो हुए हैं, उसके बाद मैं पीछे की दो स्लाइड्स आपको दिखाऊंगा। लास्ट मैच हुआ था लखनऊ और दिल्ली के बीच में, 167 लखनऊ ने बनाया, दिल्ली ने इसको चेस कर लिया। सात विकेट पेसर और नौ विकेट स्पिनर। मैंने बताया कि स्पिनर को भी यहाँ पे विकेट्स मिलते हैं। 163 बनाया लखनऊ ने, गुजरात 130 पे ऑल आउट हो गई। 10 विकेट पेसर और पाँच विकेट स्पिनर। एक सौ निन्यानवे बनाया लखनऊ ने, पंजाब चेस नहीं कर पाई, ग्यारह विकेट पेसर, एक विकेट स्पिनर। 177 बनाया लखनऊ ने, मुंबई चेस नहीं कर पाई, पाँच विकेट पेसर और तीन विकेट स्पिनर। तो इसको देख करके आपको ये क्लियर हो गया होगा कि चार में से जो तीन मैच हैं वो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है, और वो टीम कौन सी है, वो लखनऊ ही है। तीनों मैच जीता है। ये वाला ये वाला मैच ये वाला मैच तो हार गई थी, एक दो तीन। ये वाला मैच दिल्ली ने चेस कर लिया, लेकिन ऐसा बहुत कम होता है, बहुत मुश्किल होता है। 168 का टारगेट है और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम लखनऊ के मैदान पे चेस कर ले, लेकिन दिल्ली ने बैटिंग काफ़ी अच्छी की थी उस मैच में। अब यहाँ देख लेते हैं इस वेन्यू पे कौन से प्लेयर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। इस वेन्यू पे अगर मैं बैटिंग की बात करूँ तो काइल मेयर्स का अच्छा रिकॉर्ड है, लेकिन अभी तक छः मैच खेले हैं लखनऊ ने, छः में से किसी भी मैच में इनको मौका नहीं मिला है। पिछले साल इन्होंने छः मैच खेले थे इस वेन्यू पे और सभी मैच में अच्छा लगभग परफॉर्मेंस किया था। 73 हाईएस्ट है और विकेट्स भी इन्होंने लिए थे। के एल राहुल का काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है इस वेन्यू पे, स्टोइनिस का अच्छा रिकॉर्ड है, निकोलस पूरन है, बदोनी है, दीपक हुड्डा है, कृणाल पंड्या है, डिकॉक है और गायकवाड़ है। यानी केवल एक ही प्लेयर का रिकॉर्ड अच्छा है चेन्नई के, बाकी जितने आपको प्लेयर दिख रहे हैं यहाँ पे सभी यहाँ पे लखनऊ के प्लेयर हैं और सभी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, इंपॉर्टेंट प्लेयर। बॉलिंग में भी आप देखोगे तो यहाँ पे थिक्साना, पथिराना, मोइन अली और रविंद्र जडेजा, इनका रिकॉर्ड है। बाकी देखो यश सिंह ठाकुर ने बहुत विकेट्स लिए लखनऊ की तरफ से, तीन में नौ लिए हैं, रवि बिश्नोई ने दस में बारह लिए हैं, नवीन उल हक ने सात में छः लिए हैं, मोहसिन खान ने तीन में तीन लिए हैं और अमित मिश्रा ने दो मैच में पाँच विकेट लिए हैं। यहाँ पे ये देख सकते हो थिक्साना कोई खास परफॉर्मेंस नहीं कहा जाएगा, पथिराना ने अच्छा किया है और कर भी सकते हैं, मोइन अली ने एक में दो विकेट लिया है। तो इन सभी प्लेयर पे आपको नज़र बना के रखनी है। अब देख लेते हैं हेड टू हेड में कौन से प्लेयर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। मैं अभी हेड टू हेड मैच भी दिखाऊंगा आपको।
तो यहाँ पे लखनऊ की तरफ से चेन्नई के अगेंस्ट पडिक्कल ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, लेकिन इस पूरे सीजन ये एक भी मैच में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए हैं, जबकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप नज़दीक है। जो प्लेयर पहले फॉर्म में नहीं थे वो भी फॉर्म में आ गए हैं, लेकिन पडिक्कल जो हमेशा अच्छा परफॉर्मेंस किया करते थे, पहले तो आरसीबी की तरफ से खेलते थे, वहाँ भी अच्छा किया, लखनऊ की तरफ से भी अच्छा किया, लेकिन इस सीजन एक भी ऐसी पारी नहीं आई है जिन्होंने जिसमें इन्होंने अच्छा किया हो। तो ऐसे प्लेयर को ग्रैंड लीग में आपको ट्राई करना होता है। आज के मैच में अगर फिर से मौका मिलता है तो अच्छा कर सकते हैं। इनका चेन्नई के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, बदोनी का अच्छा रिकॉर्ड है, डिकॉक का और मेयर्स का। अब चेन्नई की तरफ से किसने अच्छा किया है लखनऊ के अगेंस्ट? शिवम दुबे ने, मोइन अली ने छः विकेट लिए हैं तीन मैच में, बड़ा रिकॉर्ड है। उसकी वजह भी ये हो कि सामने वाले टीम में लेफ्ट हैंडर्स बहुत सारे हैं। आपको दिखेंगे Quinton de Kock left handing left hand batting करते हुए। पिछले साल कायल मेयर्स थे, वो भी लेफ्ट हैंडर थे। इसके अलावा निकोलस पूरन भी हैं इस साल, वो भी लेफ्ट हैंडर हैं। पडिक्कल है, ये भी लेफ्ट हैंडर हैं। तो ये लेफ्ट हैंडर्स बहुत सारे हैं, इसलिए मोइन अली इस मैच में खेलेंगे भी और इम्पोर्टेंट भी रहेंगे। शार्दुल ठाकुर ने तीन मैच में छः विकेट लिए हैं, तो इन सभी प्लेयर पे आपको ध्यान देना है। अब देख लेते हैं डेली की वो कॉन्टेस्ट का पहला क्वेश्चन, कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा रन बनाएगा, सबसे ज़्यादा विकेट लेगा। Hash tag saga flashback, hash tag L S G versus C S K आपको देना है, या तो hash tag L K N versus C S G भी आप दे सकते हो। दोनों टीम की प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। के एल राहुल ओपनिंग करेंगे डिकॉक के साथ, फिर दीपक हुड्डा है, आयुष बदोनी है, Marcus Stoinis, Nicholas Pooran, Krunal Pandya, Ravi Bishnoi, Yash Singh Thakur, Arshad Khan आपको दिखेंगे। फिर इसके बाद एस जोसेफ आपको दिखेंगे। तो यहाँ पे लास्ट मैच में पडिक्कल को मौका नहीं मिला था, दीपक हुड्डा को ऊपर भेजा गया था। शुरुआत अच्छी कर रहे हैं लेकिन बड़ा स्कोर ये भी नहीं बना पा रहे हैं। प्लेयर अच्छे हैं, बीच में जब फॉर्म में थे तो इनको इंटरनेशनल मैचेज में मौका नहीं मिला, टीम ए के साथ वो खेलते थे, फिर जब फॉर्म में नहीं है तो फिर क्या कहा जाए। तो यहाँ पे सी एस के की अगर मैं बात करूँ, Ruturaj Gaikwad, Rachin Ravindra, Ajinkya Rahane, Daryl Mitchell, Sameer Rizvi, Shivam Dube, M S Dhoni, Ravindra Jadeja, Tushar Deshpande, Rahman और पथिराना, ये इनकी प्लेइंग इलेवन हो सकती है। अब देख लेते हैं कौन से प्लेयर किस प्लेयर को आउट करते हैं। सबसे पहले लखनऊ के बैट्समैन को सीएसके कौन से बॉलर आउट करते हैं। तो शार्दुल ठाकुर ने अड़तीस बॉल में दो बार के एल राहुल को आउट किया, लेकिन रन भी बहुत खाए हैं, सत्तर रन मारे हैं अड़तीस बॉल में राहुल ने। चार बार आउट किया डिकॉक को मोइन अली ने। आप देख सकते हो यहाँ पे left hander versus off spinner, तिरालीस बॉल में चार बार तिरसठ रन बनाया है शार्दुल ठाकुर ने, बत्तीस बॉल में दो बार आउट किया है। शार्दुल ठाकुर ने पडिक्कल को अट्ठाईस बॉल में तीन बार आउट किया है, मात्र तेईस रन बना पाए हैं। सेंचनर ने दीपक हुड्डा को दस बॉल में दो बार आउट किया है, ठाकुर ने उन्नीस बॉल में दो बार आउट किया है। यहाँ देख सकते हो पूरन को शार्दुल ठाकुर ने पाँच बार आउट किया अठारह बॉल में, बहुत बड़ी बात है।
तो शार्दुल ठाकुर से खटर, खतरा किसको किसको रहेगा? डिकॉक को रहेगा, दो बार कर चुके हैं, दो बार कर चुके हैं के एल राहुल को, पांच बार कर चुके हैं पूरन को, तो फिर से आउट कर सकते हैं। इसके अलावा पथिराना ने सात बॉल में दो बार आउट किया है निकोलस पूरन को। शार्दुल ठाकुर ने स्टोइनिस को भी दो बार आउट किया है तेरह बॉल में। तो यहाँ पे हर जगह शार्दुल ठाकुर ही आपको दिखाई दे रहे हैं और मोइन अली आपको दिखाई दे रहे हैं, तो ये इनका काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। अब देख लेते हैं चेन्नई के बैट्समैन को लखनऊ के कौन से बॉलर आउट करते हैं। तो एक एक विकेट वाला मैं रीड नहीं कर रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेकर के देख सकते हो। रहाणे को दो बॉल में दो बार आउट किया है कृणाल पंड्या ने, left arm orthodox versus right hander matchup से आउट किया है, तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। आगे चलते हैं, अब यहाँ पे दोनों टीम के हेड टू हेड मुकाबले देख लेते हैं। मैंने आपको बताया दोनों के बीच में तीन मुकाबले हुए हैं, वो मैं आपको दिखाई देता हूँ। एक जीता है लखनऊ ने, एक जीता है चेन्नई ने, एक टाई हुआ है, ठीक है। तो उसमें जो तीन मैच हुए उसमें क्या हुआ है वो आप देख लो यहाँ पे, और इन्हीं सभी प्लेयर का नाम मैंने वहाँ पे लिखा हुआ था हेड टू हेड में, ठीक है, जो मैंने आपको बताया था। एक सौ पच्चीस बनाया लखनऊ ने, चेन्नई की टीम इसको चेस कर गई। यहाँ पे देख सकते हो उनसठ बनाया बदोनी ने, बीस बनाया निकोलस पूरन ने, मोइन अली ने दो विकेट, दो विकेट तुषार ने, दो विकेट पथिराना ने। यहाँ पे देख सकते हो चेन्नई ने दो सौ सत्रह बनाया, लखनऊ की टीम हार गई, यानी एक मैच जीता चेन्नई ने, एक मैच जीता किसने, लखनऊ ने, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो संतावन बनाया ऋतुराज ने, शिवम दुबे ने सत्ताईस बनाया, चार विकेट लिया मोइन अली ने, उन्नीस रन बनाए, एक ही मैच में चार विकेट ले लिया था। तुषार देशपांडे है, मेयर्स ने तिरपन बनाया, पूरन ने बत्तीस बनाया, आयुष बदोनी ने तेईस बनाया। एंड इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हो मार्कस स्टोइनिस ने इक्कीस बनाया, के एल राहुल ने और रवि बिश्नोई ने तीन। तो इन सभी का नाम मैंने पीछे लिखा हुआ था, आपने देखा होगा। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देख सकते हो दो सौ दस बनाया चेन्नई ने और यहाँ पे लखनऊ की टीम ने इसको चेस कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे उनचास बनाया शिवम दुबे ने, मोइन अली ने पैंतीस बनाया, क्विंटन डिकॉक ने इकसठ, के एल राहुल ने चालीस और बाकी यहाँ पे दो विकेट लिया था रवि बिश्नोई ने, ठीक है। आगे चलते हैं, तो इन सभी प्लेयर पे आपको ध्यान देना है, इंपॉर्टेंट प्लेयर का ही नाम आया है। लास्ट के पांच मैच की बात करूँ, जैसे मैंने पहले ही बताया लगातार दो मैच हार के आ रही है लखनऊ, लेकिन उसके पहले तीन लगातार जीता था। चेन्नई लगातार दो मैच जीत के आ रही है, उसके पहले दो लगातार हारा था। अब यहाँ पे अलग अलग प्लेयर का हम देख लेते हैं एनालिसिस। रिसेंट फॉर्म कैसी है, हेड टू हेड यानी लखनऊ के प्लेयर का चेन्नई के अगेंस्ट, चेन्नई के प्लेयर का लखनऊ के अगेंस्ट क्या रिकॉर्ड है। इस वेन्यू यानी लखनऊ के मैदान पे एकाना स्टेडियम में, अटल बिहारी वाजपेयी एकाना स्टेडियम में क्या रिकॉर्ड है ये हम देख लेते हैं। तो के एल राहुल बहुत अच्छी फॉर्म में है, विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं क्योंकि वर्ल्ड कप आ रहा है, विकेट कीपर की ज़रूरत है इंडियन टीम को। पहले देखा जाए तो क्विंटन डिकॉक विकेट कीपिंग करते या तो पूरन भी इनकी टीम में है, लेकिन कर ये रहे हैं क्योंकि इनको वर्ल्ड कप की टीम में सेलेक्ट होना है।
बारह मैच में चार सौ पचपन हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, वेन्यू पे तो अच्छा खेलते ही हैं, पीछे मैंने आपको बताया। Quinton de Kock recent form, दो अच्छी इनिंग खेली, फिर लास्ट के तीन मैच से फ्लॉप हो रहे हैं, बट इस वेन्यू पे अच्छा खेलते हैं। चार मैच में पंचानवे, हेड टू हेड में भी अच्छा रिकॉर्ड है, इंपॉर्टेंट रहेंगे खास करके फर्स्ट बैटिंग में। दीपक हुड्डा लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, दो तीन इनिंग अच्छी आई है, हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, वेन्यू पे लगातार फ्लॉप ही हुए हैं, चार मैच में मात्र फोर्टी फोर है। आयुष बदोनी की बात की जाए तो इस वेन्यू पे अच्छा खेलते हैं, हेड टू हेड में भी अच्छा रिकॉर्ड है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छी है, एक हाफ सेंचुरी भी लगाई हुई है। मार्कस स्टोइनिस बस एक मैच में इन्होंने 58 बनाया था, उस मैच में हमने इनको अपनी टीम में लिया भी था, बाकी में ये फ्लॉप रहे हैं। हेड टू हेड में कोई खास रिकॉर्ड नहीं है, वेन्यू पे ये अच्छा खेलते हैं, बॉलिंग करा नहीं रहे हैं, एक ओवर मिल रहा है मुश्किल से कभी कभी। निकोलस पुरन अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, बीच में एक आध मैच में फ्लॉप हुए लेकिन अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन दिया है। हेड टू हेड और वेन्यू पे इनका काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। इसके बाद कृणाल पंड्या की बात करें, उतने कंसिस्टेंट नहीं है, यहाँ पे तीन विकेट लिए, यहाँ तिरालीस रन बनाया, जीरो विकेट है, यानी टोटल मिलाकर के दो ही मैच में चले हैं। हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, हेड टू हेड में दस मैच में सात विकेट भी है और दस मैच में नौ विकेट वेन्यू पे भी है, और रन तो है ही है इनके, तो अच्छे अच्छा कर सकते हैं इस मैच में। अरशद खान की बात की जाए, लास्ट मैच में दो ही ओवर किया, कुछ खास किया नहीं, यहाँ बीस रन बनाया, तो बैटिंग के लिए तो इनको अपनी टीम में लेंगे नहीं, प्लेयर अच्छे हैं। दो मैच में विकेट नहीं है इनका हेड टू हेड में, और इस वेन्यू पर भी एक मैच में विकेट नहीं है, तो उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। रवि बिश्नोई की बात की जाए तो इन्होंने हेड टू हेड में तो इन्होंने विकेट लिया था, तीन या चार विकेट एक मैच में लिया था, लेकिन वो इस वेन्यू पे नहीं था इनका। मैं आपको बता देता हूँ, रवि बिश्नोई ने चेन्नई के अगेंस्ट तीन विकेट लिया था, जिसमें 217 रन बना था और लखनऊ हार गई थी। हेड टू हेड में इन्होंने विकेट नहीं लिया एक मैच में, इस वेन्यू पे खेला नहीं है, बट अच्छा कर सकते हैं इस वेन्यू पे। इसके बाद यश सिंह ठाकुर ने अच्छा किया इस वेन्यू पे, पाँच मैच में नौ विकेट है, हेड टू हेड में विकेट नहीं मिला था, और यहाँ पे पाँच विकेट लिया था, फिर एक लिया था, तीन से चार ओवर करा सकते हैं ये, और विकेट टेकिंग बॉलर हैं। एस जोसेफ की बात करें तो प्लेयर बहुत अच्छे हैं, बट इस वेन्यू पे हेड टू हेड में कोई रिकॉर्ड नहीं है। लास्ट मैच में चार मैच चार ओवर किया था, विकेट नहीं मिला था। देवदत्त पडिक्कल लगातार फ्लॉप हुए हैं, यहाँ पे देख सकते हो लगातार ये फ्लॉप हुए हैं, एक मैच लास्ट वाला खेले नहीं, बाकी ये पाँच मैच का रिकॉर्ड है, इसके पहले अच्छा खेल के आ रहे थे। इस वेन्यू हेड टू हेड में कोई रिकॉर्ड नहीं है। नवीनुल हक लगातार विकेट्स ले रहे हैं जब भी मौका मिल रहा है, एक दो wicket, head to head venue पे कोई रिकॉर्ड नहीं है इनका। इसके बाद मयंक यादव को मौका नहीं मिल रहा है, अदरवाइज इन्होंने दो मैच में छः विकेट लिए थे, अगर मौका मिलता है इस वेन्यू पे इंपॉर्टेंट रहेंगे, हेड टू हेड वेन्यू पे कोई रिकॉर्ड नहीं है। एम सिद्धार्थ की बात की जाए तो इनको पावर प्ले में बॉलिंग दी जाती है, दो तीन ओवर वहीं कर देते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, विकेट टू विकेट बॉलिंग करते हैं, बैटिंग आने पे भी अच्छा कर सकते हैं, बट उतना मौका मिला नहीं है, और मिल भी रहा है तो उतने विकेट्स नहीं है इनके नाम, तो वेन्यू पे भी दो मैच में जीरो विकेट है।
तो कुछ खास अभी इनको लेने लायक नहीं है। मोहसिन खान लास्ट मैच में दो विकेट लेकर के आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे और जब भी खेलते हैं तो विकेट इनको ज़रूर मिलता है। और वेन्यू पे भी अच्छा रिकॉर्ड है, दो मैच में तीन विकेट है, हेड टू हेड नहीं खेला है। अमित मिश्रा का रिकॉर्ड अच्छा है बट मौका नहीं मिल रहा है, सत्रह मैच में तेरह विकेट हेड टू हेड में, तीन में पाँच विकेट वेन्यू पे है। अगर मिलता है तो रिस्ट स्पिनर को विकेट मिलते हैं, लेग स्पिनर है। सेकंड डेली की हुए कॉन्टेस्ट का क्वेश्चन है, कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी? Hashtag saga flashback, hashtag L S G versus C S K आपको देना है। अब यहाँ पे चेन्नई के प्लेयर का रिकॉर्ड देख लेते हैं। अजिंक्य रहाणे को मौका नहीं मिल रहा है उतना, कभी इनका बैटिंग ऑर्डर नीचे कर दिया जा रहा है, कभी खिलाया ही नहीं जा रहा है, कभी बैटिंग नहीं आ रही है, तो फिर इनको उतना मौका मिल नहीं रहा है। हेड टू हेड वेन्यू पे कोई रिकॉर्ड नहीं है, उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। यहाँ पे वैसे ही बैट्समैन कम परफॉर्मेंस करते हैं। रचिन रविंद्र स्टार्ट इन्होंने काफ़ी अच्छा किया था, बाकी सभी मैच में ये फ्लॉप रहे हैं और बॉलिंग भी एक एक ओवर मिल रही है, वो भी दो मैच में बस किया है इन्होंने, विकेट नहीं मिला है। हेड टू हेड वेन्यू पे इन्होंने खेला नहीं है, तो यहाँ कम चांस ये चलेंगे। ऋतुराज गायकवाड़ अच्छा कर रहे हैं, लगातार अच्छा कर रहे हैं, इस वेन्यू पे इनका बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। मैंने आपको दिखाया एकमात्र ऋतुराज गायकवाड़ ही है जो कि लखनऊ के मैदान पे अच्छा खेलते हैं, बाकी किसी भी बैट्समैन का नाम नहीं आया था। हेड टू हेड में ठीक किया है, कोई ख़राब भी रिकॉर्ड नहीं है और रिसेंट फॉर्म इनकी अच्छी है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। शिवम दुबे तो लगातार अच्छा खेल रहे हैं, इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे आते हैं, लगातार अच्छा खेलते हैं और हेड टू हेड में भी अच्छा रिकॉर्ड है। अगर पहले बैटिंग आएगी तो डायरेक्टली प्लेइंग इलेवन में रहेंगे, अदरवाइज पहले बॉलिंग आती है तो इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पर आएंगे। डैरी मिचेल को उतना मौका भी नहीं मिला है, का, का, एक दो मैच में इनको वन डाउन एक मैच में ओपनिंग करने मतलब बैटिंग करने भेज दिया गया था, अजिंक्य रहाणे को नीचे कर दिया गया था, वहाँ इन्होंने पच्चीस रन बनाया था। उतनी बड़ी इनिंग नहीं आई है इनकी, बट अनडाउटेडली प्लेयर बहुत अच्छे हैं। हेड टू हेड और वेन्यू पे कोई रिकॉर्ड नहीं है। धोनी जब भी मौका मिलता है अच्छा करते हैं। ये बीस रन इन्होंने चार बॉल में मारा था, तीन छक्के और एक डबल लिया था हार्दिक पांड्या के लास्ट ओवर में। एंड हेड टू हेड में दो ही मैच खेला है, फ्लॉप रहा है, काफ़ी नीचे बैटिंग आती है, वेन्यू पे खेला नहीं है। समीर रिजवी कुछ खास कर नहीं पाए। रविंद्र जडेजा इंपॉर्टेंट रहेंगे और इनको कभी तीन विकेट मिलता है, कभी रन भी बनाते हैं, कभी विकेट भी लेते हैं, रन भी बनाते हैं, तो ऐसे प्लेयर है कि इंपॉर्टेंट रहेंगे। वेन्यू पे एक मैच में एक विकेट है, हेड टू हेड में तीन मैच में मात्र एक विकेट, अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। पथिराना इनके मेन बॉलर हैं, दो मैच में सात विकेट ले चुके हैं, लास्ट मैच में चार विकेट लेके आ रहे हैं। हेड टू हेड में एक मैच में दो विकेट और वेन्यू पे ही खेला था वो मैच, तो उसमें दो विकेट था। मुस्तफिजुर रहमान भी लगातार विकेट्स ले रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे और इस वेन्यू पे तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। गेंद फंस के आएगी, कटर्स वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हेड टू हेड में विकेट नहीं है, इस वेन्यू पे इन्होंने खेला नहीं है, तो ये आपके लिए वैसे इंपॉर्टेंट रहेंगे। तुषार देश पांडे भी स्लोअर वंस का इस्तेमाल करते हैं, तो इस वेन्यू पे ये भी विकेट्स ले सकते हैं। तो इस मैच में बॉलर्स आपको लेकर के चलना जरूरी है। वेन्यू पे एक मैच में जीरो विकेट है। शार्दुल ठाकुर तो आप सभी को पता ही है कितना अच्छा इनका हेड टू हेड में रिकॉर्ड है, प्लेयर्स बैटल आपने देखा, हर जगह इन्हीं का नाम आ रहा था। तो अगर ये चीज़ चेन्नई के मैनेजमेंट देखेंगे, इसको कंसिडर करेंगे, तो फिर इनको फिर से चार ओवर मिलेगा और ये विकेट ले सकते हैं। और हेड टू हेड में बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, तीन मैच में छः विकेट, जो कि पहले ही मैंने आपको दिखाया है। वेन्यू पे इन्होंने खेला नहीं है। दीपक चहर की बात की जाए तो ये लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, एक मैच में दो विकेट लिया, बाकी में यहाँ भी दो विकेट मिला है, बट उतने कंसिस्टेंट है नहीं। वैसे हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, दस मैच में नौ विकेट है और वेन्यू पे भी अच्छा रिकॉर्ड है, तीन मैच में सात विकेट है। पावर प्ले में आते हैं, विकेट ले सकते हैं। मुकेश चौधरी उतना मौका नहीं मिल रहा है। एंड इसके बाद यहाँ पे एस राशिद की बात करें, इनको ही मौका नहीं मिला है। सेंचनर को मौका नहीं मिला है, बहुत अच्छे प्लेयर हैं। अब यहाँ पे dream11 team की बात करते हैं, एक डेमो टीम हमने बना के यहाँ पे रखी हुई है अपने प्रिडिक्शन के बेसिस पे। कैप्टन, वाइस कैप्टन मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से तीनों विकेट कीपर बैट्समैन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, के एल राहुल, पूरन और डिकॉक। यहाँ से गायकवाड़, शिवम दुबे कंसिस्टेंट है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पे जडेजा और कृणाल पंड्या इंपॉर्टेंट है, दोनों ही स्पिनर हैं, दोनों ही लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर हैं और दोनों ही बैटिंग अच्छी कर लेते हैं। पथिराना, मुस्तफिजुर रहमान इनकी टीम की तरफ से, यहाँ से रवि बिश्नोई या मोहसिन खान। वैसे आप दीपक चहर को चेन्नई की तरफ से कंसिडर कर सकते हो और यहाँ से यश सिंह ठाकुर भी अच्छा कर सकते हैं। तो ये सभी है। और कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो सेफ चॉइस यहाँ पे ऊपर के विकेट कीपर है, एक के एल राहुल सबसे सेफ है, विकेट कीपिंग से ही पॉइंट देंगे, प्लस डिकॉक इस वेन्यू पे अच्छा कर सकते हैं और एक दो मैच में फ्लॉप होते हैं फिर बड़ी इनिंग खेलते हैं, तो इंपॉर्टेंट कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है। बाकी सेफ जाना है तो रविंद्र जडेजा है, कृणाल पंड्या भी है क्योंकि विकेट ले सकते हैं, रन भी बना सकते हैं। बॉलिंग में पथिराना है, यहाँ से मुस्तफिजुर रहमान है, इनको भी एक दो विकेट मिल सकता है। ये हमारी कुछ प्रीवियस विनिंग है जिसका लाइव विनिंग प्रूफ का वीडियो इसी चैनल के वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पेड मेंबरशिप इसी नंबर पे अवेलेबल है, 9140233474। हमारा पेड मेंबरशिप का चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है, विनिंग भी सबसे ज़्यादा हाई होती है। अगर आपका बजट है तो मेंबरशिप ले सकते हो, अदरवाइज वीडियो देख करके टीम बनाइए। आपका होस्ट दोस्त Ankur is signing out, bye bye.